Hello students, welcome to Navankur Digi Lessons. आज हम बुन्देलखण्ड केसरी महाराज छत्रसाल का अभ्यास करेंगे। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। महाराजा छत्रसाल किस नाम से विख्यात हैं? महाराजा छत्रसाल बुन्देलखंड केसरी के नाम से विख्यात हैं। महाराजा छत्रसाल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? महाराजा छत्रसाल का जन्म ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया संवत सत्रह सौ छः अर्थात चार मई सन सोलह सौ उनचास ईस्वी को टीकमगढ़ जिले के मोर पहाड़ी नामक स्थान पर हुआ था। वीर चंपत राय आजीवन किसका विरोध करते रहे? महाराजा छत्रसाल के पिता वीर चंपत राय आजीवन मुगल शासक शाहजहाँ और औरंगजेब के धर्मांध शासन और बहुसंख्यक प्रजा के प्रति पक्षतापूर्ण नीतियों का विरोध करते रहे। बालक छत्रसाल में कौन कौन से गुण विद्यमान थे? बालक छत्रसाल में साहस, शौर्य, आत्मविश्वास, वीरता और निर्भयता के गुण कूट कूट कर भरे थे। घोड़े को भले भाई की संज्ञा क्यों दी गई? देवगढ़ युद्ध के दौरान छत्रसाल बुरी तरह घायल हो गए थे। उनका प्यारा घोड़ा रात भर उनकी रक्षा करता रहा। दूसरे दिन छत्रसाल के भाई अंगद राय को पहचान करने के बाद ही घोड़े ने उन्हें छत्रसाल के शिविर में जाने दिया। स्वस्थ होने पर छत्रसाल ने अपने घोड़े को भले भाई की उपाधि दी। छत्रपति शिवाजी ने वीर छत्रसाल को कैसे प्रेरित किया? छत्रपति शिवाजी ने वीर छत्रसाल को स्वाधीनता का मंत्र और अपनी तलवार देकर बुंदेलखंड को स्वतंत्र कराने के लिए प्रेरित किया। वीर छत्रसाल ने अपनी सेना कैसे तैयार की? वीर छत्रसाल के पास साधनों का घोर अभाव था, संगी साथी भी कम ही थे। उन्होंने अपनी माता के आभूषणों को बेचकर पांच घोड़ों और पच्चीस सैनिकों की एक छोटी सी सेना तैयार की। उनकी इस सेना में सभी वर्गों के लोग थे। स्वामी प्राणनाथ ने महाराजा छत्रसाल को आशीर्वाद देते हुए क्या कहा?
स्वामी प्राणनाथ ने छत्रसाल को आशीर्वाद देते हुए कहा, छत्ता तेरे राज में धक धक धरती होए, जित जित घोड़ा मुख करे, तित तित फतेह होए। महाराजा छत्रसाल की शासन व्यवस्था का वर्णन कीजिए। महाराजा छत्रसाल ने प्रजा की सुख शांति और समृद्धि के लिए अनेक प्रयास किए। उन्होंने न्याय व्यवस्था को सरल बनाने के लिए पंचायत व्यवस्था की स्थापना की। वे अपराधियों को कठोर दंड देते थे, जिससे उनके राज्य में अपराध होना कम हो गए। उनके राज्य में बच्चे, बूढ़े और महिलाएं निर्भीकतापूर्वक कहीं भी आ जा सकते थे। खाली स्थान भरिए। महाराजा छत्रसाल ने खाली स्थान में भले भाई का स्मारक बनवाया। महाराजा छत्रसाल ने भले भाई का स्मारक कहाँ बनवाया? धुबेला में। तो क्या होगा इसका? महाराजा छत्रसाल ने धुबेला में भले भाई का स्मारक बनवाया। बुंदेलखंड की खाली स्थान भूमि भी इस संग्राम से अछूती नहीं थी। तो उसका क्या हुआ? बुंदेलखंड की वीर प्रसूता भूमि भी इस संग्राम से अछूती नहीं थी। स्वामी प्राणनाथ खालिस्तान के गुरु थे। स्वामी प्राणनाथ किसके गुरु थे? महाराजा छत्रसाल के। तो क्या हो जाएगा? स्वामी प्राणनाथ महाराजा छत्रसाल के गुरु थे। छत्रपति शिवाजी ने खालिस्तान का मंत्र दिया। छत्रपति शिवाजी ने किसका मंत्र दिया? स्वाधीनता का। छत्रपति शिवाजी ने स्वाधीनता का मंत्र दिया। वीर छत्रसाल ने अपने दुश्मनों के खालिस्तान दिए। क्या दिए? छक्के छुड़ा दिए। दिए गए उत्तरों में से सही उत्तर छांटकर लिखिए। महाराजा छत्रसाल ने पालकी में लगाकर सम्मान बढ़ाया। किसका सम्मान बढ़ाया था? भूषण का। महाराजा छत्रसाल की समाधि स्थित है। महाराजा छत्रसाल की समाधि कहाँ स्थित है? धुबेला में। वीर छत्रसाल का जन्म हुआ था। वीर छत्रसाल का जन्म कहाँ हुआ था? मोर पहाड़ी पर। निम्नलिखित वाक्यों को उनके सामने दिए गए काल के अनुसार बदलिए। महाराज छत्रसाल का समाधि स्थल उनके शौर्य का स्मरण दिला रहा है। इसको किसमें बदलना है? भविष्य काल में। तो क्या हो जाएगा? महाराजा छत्रसाल का समाधि स्थल उनके शौर्य का स्मरण दिलाएगा। वे भारत के वीर सपूत थे। इसको वर्तमान काल में बदलना तो क्या हो जाएगा? वे भारत के वीर सपूत हैं। शत्रु सैनिक जान बचाकर भागे। इसको किसमें बदलना है? भूतकाल में। तो क्या हो जाएगा? शत्रु सैनिक जान बचाकर भाग गए।
संधि विच्छेद कीजिए। अत्याचार तो इसका क्या होगा? अतिधन आचार। स्वाधीन तो इसका क्या होगा? स्वाधन अधीन। इच्छा अनुसार इसका क्या होगा? इच्छा धन अनुसार। आत्मोत्सर्ग तो इसका क्या होगा? आत्मा धन उत्सर्ग। सहायतार्थ, इसका क्या होगा? सहायता धन अर्थ। निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखिए और वाक्य में प्रयोग कीजिए। दो दो हाथ करना, दो दो हाथ करना मतलब मुकाबला करना। छत्रसाल मुगलों से दो दो हाथ करने से पहले उनकी रणनीति समझना चाहते थे। छक्के छुड़ाना, छक्के छुड़ाना मतलब निरुत्साह करना। देवगढ़ के युद्ध में छत्रसाल ने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। नाको चने चबाना, नाको चने चबाना मतलब तंग करना। छत्रसाल ने मुगल सत्ता को नाको चने चबाने के लिए विवश कर दिया था। लोहा लेना मतलब युद्ध करना। वीर दुर्गादास राठौर मुगल सत्ता को चुनौती देकर अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए लोहा ले रहे थे। बुन्देलखंड केसरी महाराजा छत्रसाल का अब इसके हम क्या देखेंगे? शब्दकोश। प्रसूता, प्रसूता मतलब जन्म देने वाली। धरोहर, धरोहर मतलब अमानत। धाती, धाती मतलब पूर्वजों से प्राप्त सांस्कृतिक विरासत। अस्त्र मतलब हाथ से चलाने वाले हथियार। शस्त्र मतलब फेंक कर चलाने वाले हथियार। क्षति, क्षति मतलब हानि। ललकार, ललकार मतलब चुनौती देना। आत्मोत्सर्ग मतलब स्वयं का बलिदान। पारावार, पारावार मतलब असीम। स्मारक, स्मारक मतलब स्मरण हेतु बनाई गई कोई रचना। सिपह सालार मतलब सेनापति। अधिपति, अधिपति मतलब अधिकार। प्रजावत्सल मतलब प्रजा से पुत्रवत प्रेम करने वाला। फतेह, फतेह मतलब जीत, विजय। राजी, राजी मतलब प्रसन्न। रैयत, रैयत मतलब प्रजा। ताजी, ताजी मतलब सजग। चुस्त, चुस्त मतलब दूरस्थ। बार मतलब बाल। बाकी मतलब टेढ़ा। Thank you students.